इस वर्ष 26 सितंबर से नवरात्रे आरंभ हो रहे हैं। इन नवरात्रों में चंबा के श्री रामलीला क्लब चंबा द्वारा चंबा के चौगान में रामलीला का मंचन किया जाएगा। इसके तहत इन दिनों चंबा में रामलीला की रिहर्सल की जा रही है। वहीं इस दौरान लगने वाले पंडाल के लिए मूर्तियां बनाने का कार्य भी शुरू हो गया है। इस बारे जानकारी देते हुए श्री रामलीला क्लब चंबा के उपाध्यक्ष संजीव पुरी ने बताया कि 2 वर्ष कोरोना की वजह से चंबा में रामलीला का मंचन नहीं हो पाया और इस वर्ष चंबा में धूमधाम के साथ रामलीला का मंचन होगा और दशहरा के दिन रावण के पुतले का दहन किया जाएगा, जिसके लिए इन दिनों तैयारियां की जा रही है।
ये कोई क्षत्रिय बालके हैं, ये भूले भटके आ निकले, जाते हैं कहां और कहां के हैं।
हम भी तो इस चक्कर में हैं, क्या बतलावें कि कहाँ के हैं। जब थे तब थे, अब तो ना यहाँ के हैं ना वहां के हैं। है वेश आपका ब्राह्मण सा, पर देख रहे सन्यासी हो। ऐसे ही हम भी इस वन में राजा होकर सन्यासी।
महाराज, आपने ठीक पता नहीं बताया, यूं ही बातों में टाल दिया। कृपा करके बतलाइए कि आप किस देश के राजकुमार हैं और यहाँ वनों में किस लिए भटक रहे हैं। पता लगने पर शायद ये सेवक आपके कुछ काम आ सके।
दशरथ कुमार हम दोनों हैं और अवध।
सारे संसार में उत्तम है ऐसा प्रचंड शिव धनुष क्या छोटे धनुष सम है।
प्रभु, उत्तम कुल के ब्राह्मण हो, इसलिए मुझे कुछ कहना है। ब्राह्मण का भूषण लोग नहीं जो महादान ने पहना है। ये कहना है राजपूतों का जो कहना चाहता है रण में।
दशहरे के उपलक्ष्य में इस बार रामलीला का मंचन जो है वो 26 सितंबर से 5 अक्टूबर तक नवरात्रों में होगा और रामलीला मंच बनाने का जो काम है वो शुरू करवा दिया गया है। इस बार कोरोना काल के दौरान लगभग 2 सालों के बाद जो है रामलीला का मंचन होगा। तो मंच पर मूर्तियों को बनाने का काम भी शुरू करवा दिया गया है और रिहर्सलें जो है वो भी शुरू करवा दी गई है। नवरात्रों में 9 दिनों तक जो है वो माता की पूजा अर्चना करवाने के बाद इस मूर्तियों को जो है वो विसर्जन किया जाएगा। सभी चंबा वासियों से प्रार्थना है कि इस पुण्य काम में अपना सहयोग दें और पुण्य के भागीदार बने। धन्यवाद। जय श्री राम।